आज साल 2022 का दूसरा दिन है लेकिन नए साल का जशन इस बार दुनिया दुआओं के साथ मना रही है दुआ इसलिए कि ये साल 2021 जैसा न हो वो तस्वीरे फिर न देखनी पड़ें जो 21 में पूरी दुनिया ने देखी कोरोना का वो हाहाकार फिर न लोटे फिर आक्सिजन के लिए हाफते लोग न दिखी 2021 ऐसी बहुत सी कड़वी यादे दे कर गया है जिसे शायद ही हम कभी भूल पाएं लेकिन 21 के जखम 22 में न लोटें इसके लिए जरूरी है उन गलतियों से सबक लेना जो हमने 21 में की तो आपको दिखाएंगे 2021 की वो 21 गलतियां जिन से 22 में हम सबक ले सकते हैं हजार भेश धर के आई मौत द्वार में मगर तुझे न चल सकी गई वो हार के इतिहास का एक ऐसा साथ जो जिन्दा रहने की जंग में ही बीट गया दुश्मन एक ही था लेकिन रण भीशन हुआ दुश्मन पस्त हुआ लेकिन अस्त नहीं आपके साथ हूं मैं रोबिका ले आकर कोरोना पॉजिटिव होनी की खबर एक बार फिर से आने लगी देश के कई राजों में कोरोना के केस बहुत तेजी के साथ बढ़ रहे हैं जब लोग इलाज के अभाव में तड़प तडप कर मर रहे हैं तो हमारी हिम्मत नहीं ने कि हम कोई और बात करें बस यही है दोहजार इकीस जो कोरोना से जंग में ही बीट गया यू तो दोहजार इकीस में बहुत कुछ हुआ लेकिन अगर इस साल को लेकर कुछ याद रहेगा तो वो है कोरोना जिसके कहर से कोई नहीं बचा हर शक्स ने अपनों को खोया यू तो पूरा साल ही कोरोना ने दुनिया को इसी तरह से रुलाया लेकिन अप्रैल से जून तक कोरोना के कहर ने हाहाकार मचा दिया भारत में कोरोना से 4,80,000 लोगों की मौत हुई और अब तक 3,5 करोड से जादा केस आ चुके है पूरी दुनिया में कोरोना 54,000,000 लोगों की जान ले चुका है और 28 करोड इसकी चपेट में आ चुके है भारत में कोरोना से जादा तर मौत अप्रैल से जून के भीच हुई जिसे दूसरी लहर कहा गया 27 अप्रैल को ही मौत का आंकडा 2,000,000 पहुँच चुका था आज भी कोरोना खत नहीं हुआ लेकिन 2022 में 21 जैसा हाहाकार नहो इसके लिए सबसे ज़रूरी है उन नियमों का पालन करना जो कोरोना को हराने के हथियार है वेरियंट्स नए नए आएंगे जो ज़्यादा इंफेक्शन फेलाएंगे लेकिन चाहे कोई भी वेरियंट आए अगर हम कोविड अप्रोप्रेट बेहेवियर नभा के रखें अगर हम मास लगा के रखें दो गस की दूरी रखें हाथ धोएं भीर कठी ना होने दें सूप अग्से जादा कोहरा अक्सिजन के लिए मचा देश की राजधानी दिल्ली से दूर दरास के गाउं तक ऑक्सिजन के लिए लोग जूचते नजर आए काफी जादा परिशान है मेरा भाई और ऑक्सिजन कहीं से कहीं तक नहीं मिल पा रही है इस हाहाकार ने देर से ही सही लेकिन हुक्मरानों की नींद भी तोड़ी ऑक्सिजन का प्रोड़क्शन बढ़ाया गया सप्लाई चेन भी मजबूत हुई अब 2022 के लिए हम यही दुआ करेंगे कि अगर जरूरत पड़े तो कम से कम ऑक्सिजन के लिए तो 21 जैसे हालात न हो देश में जब कोरोना का सबसे बड़ा हमला हुआ तो उत्तर से दक्षन तक अस्पतालों के बाहर फूलती सास के साथ एक बेट की आस के लिए मरीजों की कतारें देखी एक अदद बेट के लिए लोग एक शहर से दूसरे शहर तक भागे किसी को मिला तो कोई खाली हाथ ही रहा दूसरी लहर का सबसे खौफनाक पहलू कोरोना से हुई मौत के अंतिम संसकार की तस्वीरे थी कहीं शमशान में शवों की कतारे दिखी तो कहीं गंगा में तैरती लाशे कानपुर से पटना तरक जगे जगे नदियों में लाशों का अंबार दिखा शमशान घाट में एक साथ दरजनों अर्थियों से उठती लप्टे दिखी 2021 के इस मंजर को तो भुलाया नहीं जा सकता लेकिन 2022 में ऐसी तस्वीर न देखनी पड़े हम इसकी दुवाज जरूर करेंगे कोरोना का कोहराम जब चरम पर पहुँचा तो मरीजों की मजबूरी को कुछ लोगों ने मुनाफ़े का मौका समझा जरूरत मन दवा के लिए मारे मारे फिरते दिखे और मुनाफ़ा खोरों ने महामारी को काला बजारी का जरिया बना दिया आज हालात भले ही ठीक हो गए लेकिन 2022 में ऐसा ना हो इसके लिए जरूरी दवाओं का प्रोडक्शन ही नहीं बलकि सप्लाई चेन भी मजबूत करनी होगी साथी काला बाजारी पर लगाम लगाना भी 2022 के लिए सबसे बड़ा सबक है कोरोना के अलाबा हिंदुस्तान के इतिहास में 2021 को किसान आंदुलन के लिए भी याद रखा जाएगा 2020 के आखिर में शुरू हुआ ये आंदुलन 2021 के आखरी महीने में खत्म हुआ लेकिन अफसूस कि इसमें सैक्णों किसानों की जान गई हलांकि सरकार कहती है कि उसके पास मौत का आंकड़ा नहीं है लेकिन किसान संगठनों और विपक्ष का दावा है कि 700 किसानों की मौत हुए यसे पूरा देश जानता है किसान अंदुलन में तकरीबन 700 किसान शहीद हुए एग्रिकल्चरल मिनिस्टर से सवाल पूछा गया था कि किसान अंदुलन में कितने किसान शहीद हुए एग्रिकल्चरल मिनिस्टर ने कहा कि उनके पास कोई डेटा नहीं है आंदोलन स्वस्थ लोकतंत्र की पहचान जरूर है लेकिन आंदोलन में मौत ये इशारा करती है कि सब कुछ स्वस्थ नहीं है और 2022 में हम यहीं उम्मीद करेंगे कि ये बीमारी खत्म होगी साल भर तैयारी कर नए साल को बहतर बनाने में जुटे च्छात्रों और युवाहों के लिए 2021 ने कई जखम दिये और वजह रही परचा लीग होना बिल्कुल बरबाद करके रग जया है बच्चों के साथ पूड़ा खिलवार किया जाए रहा है नैशनल और स्टेट लेवल के कई परचे लीग होने से 2021 में बहुत सी परिक्षाएं भी कैंसिल करनी पड़ी सबसे बड़ा परचा लीग मामला नैशनल एलिजिबिल्टी कम इंटरेंस टेस्स कर रहा जिसका परचा जैपूर में लीग हुआ और परिक्षाएं रद्द करनी पड़ी इसके रावा इस साल यूपी में टीटी, महराष्ट में, महाड़ा सर्विसिस और गुजरात में सब ओर्डिनिन सर्विसिस का परचा भी लीग हुआ 2021 के बड़े जखमों में भारत माता के वीर सपूत जनरल विपिन रावत का हेलिकॉप्र हाथसा भी रहा इस हाथसे में जनरल रावत और उनकी पत्नी समय वायूसेना और थलसेना से जुड़े चौधे लोगों की मौत हुई आठ दिसंबर को हुए इस हाथसे की जान जारी है लेकिन इस हाथसे से ये सबक जरूर लेना होगा कि फिर ऐसा कभी न हो 2021 में गुजरात के पोट पर नशे की एक ऐसी खेब बरामत हुई जससे पूरा देश सन हो उठा 19 सितंबर को एजिंसियों ने 3000 किलो हेरोईन बरामत की और इसके बाद देश के अलग-अलग हिस्सों से भी नशे की कई बड़ी खेब पकड़ी गए 2022 में हिंदुस्तान नशा मुक्त हो हम सब यही काम ना करेंगे अक्टूबर में पैंडोरा पेपर लीक की लप्टे भी हिंदुस्तान तक पहुंची इसमें देश की कई जानीमानी हस्तियों के नाम भी सामने है अब इस पूरे मामले की जान जारी है लेकिन ऐसे खबरें देश की छवी को नुकसान ज़रूर पहुंचाती है 2021 का सबसे बड़ा खेल आयोजन भी विवादों से नहीं बचा जुलाई और अगस्त में हुए टोक्यो उलमपिक्स वैसे तो भारत के लिए बहत काम्याब माना जाएगा लेकिन स्टार बॉक्सर मेरी कॉंग जिस तरह जीता हुआ मैच हार गई वो भुला पाना देश के लिए आसान नहीं है साल के खत्म होते ही भारती क्रिकेट बोर्ड में भी विवादों के ऐसे शोले भढ़के कि कप्तान विराट कोहली और बोर्ड में ही तलवार खिच गई कोहली को वंडे के कप्तानी से हटाया गया और फिर उन्होंने प्रेस कॉंफेंस कर सौरफ गांगुली पर कई इल्जाम लगा दिया यही नहीं यह साल मैदान पर टीम इडिया के लिए अच्छा नहीं रहा अब हर क्रिकेट फैन 2022 में भारती क्रिकेट को फिर बुलंदियों पर देखना चाहेगा हर साल की तरह इस साल भी उत्राखंट पर कई कुदरती मार पड़ी लेकिन फरवरी में चमोली में ग्लेशन ब्लास्क की तस्वीरे देखकर पूरी दुनिया कांप पड़ी इस आबदा ने एक जटके में 72 लोगों की जान ले लिए वैसे तो खुदरत के कहर पर किसी का बस नहीं चलता लेकिन हम दुआएं जरूर कर सकते हैं 17 माई को अरब साकर में आये चक्रवाती तूफान ताउते से मची तबाही को भी भूलना आसान नहीं है इस तूफान ने 175 लोगों की जान ली लेकिन बार्च पर मजदूरों की मौत के लिए कुदरत कम और इंसानी गलती जादा जिम्मेदार मानी गए ये हादसा भी एक ऐसा सबक है जो हमें 2022 ही नहीं बलकि हमेशा याद रखना होगा अफगानिस्तान में दो दशक की जंग के बाद इस साल अमेरिका वापिस आया और तालिबान फिर से सक्ता में आ गया हलांकि उसने कई वादे जरूर किये लेकिन उसके वादे कितने पूरे होते हैं इसका इंतजार 2022 में पूरी दुनिया को रहेगा 23 से 29 मार्च के बीच स्वेज नहर में फंसे जहाद की इन तस्वीरों को भी दुनिया फिर से नहीं देखना चाहेगी इससे अंतरराश्ट्रिय व्यापार को 113 करोड रुपे का नुकसान हुआ और योरोप में कई जगों पर जरूरी सामान की किल्लत शुरू होगी साल 2021 कोरोना से जूशते हुए बीता और 2022 की आहट के साथ ही देश में ओमिक्रॉन ने भी दस्तक दे दी है लेकिन उमीद करते हैं कि साल 2021 में जो गलतिया हुई वो इस साल नहीं होंगी और अगर देश में करोना की तीसी लहर आती भी है तो हम 2021 से सबक लेते हुए करोना की तीसी लहर से लड़ने के लिए जादा अच्छे से तयार होंगे ABP News आपको रखे आगे